सियासत का गेरुआ रंग अब varanasi की एक मस्जिद पर चढ़ गया है और इसको लेकर अब विवाद खड़ा हो गया है। varanasi में एक मस्जिद पर जब से गेरुआ रंग चढ़ा, यहाँ का सियासी पारा बढ़ गया है। दरअसल काशी में सौंदर्यकरण अभियान के तहत दशाश्वमेध से लेकर मैदागिन इलाके तक सड़क किनारे सभी घरों और भवनों को गेरुआ रंग से रंगा जा रहा है। इसी दौरान बुलानाला स्थित एक मस्जिद को भी गेरुआ रंग से रंग दिया गया। मस्जिद को गेरुए रंग से रंगे जाने की खबर जैसे ही मुस्लिम धर्म गुरुओं को लगी, उन्होंने जिला प्रशासन के सामने इसका विरोध जताया। मुस्लिम समुदाय की आपत्ति के बाद प्रशासन ने मस्जिद को सफेद रंग से रंगवा दिया। हालांकि स्थानीय लोगों का कहना है कि ये गलत है।
मस्जिद और मंदिर के दोनों का रंग अलग अलग होता है और मस्जिद और मंदिर के रंगों को एक में कर देना ये मुनासिब नहीं है।
तो आप लोगों ने किससे क्या बाई मिस्टेक था या जानबूझ के किया गया, ये आप लोगों ने किसी से आपत्ति जाहिर की?
ये मेरे भाई ये मिस्टेक ही हम कहेंगे कि गलती से रात में किया और किसी को मालूम नहीं हुआ और उन्होंने कर दिया, फिर हमने एतराज़ किया और फिर सफ़ेद हो गया, आपस के भाईचारगी से सफ़ेद हो गया।
देखिए, ये तो जो है स्वच्छ काशी सुंदर काशी पिछली सरकार ने भी नारा दिया था, लेकिन जो है आज ये हकीकत में जो है सामने आया है कि सुंदर भी दिख रही है, स्वच्छ भी है काशी। और रही जहाँ तक मस्जिद की बात तो है, वो कलर पूरा एक कलर में सबका हुआ, किसी के धर्म के साथ भेदभाव नहीं किया गया है। लेकिन अगर किसी को आपत्ति हुई है तो सरकार ने जो है उस चीज़ को जो है उसमें संज्ञान में लेते हुए उसको वापस जो है उसी कलर में कराने का किया, जो सफ़ेद कलर जिसका उनका डिमांड हुआ था। और इसमें किसी भी प्रकार का कोई राजनीति नहीं हुई है।
एक और जहां प्रशासन इस मामले को बढ़ने से रोक रहा था, तो इस मामले ने एक बार फिर तूल तब पकड़ लिया जब यूपी के कैबिनेट मंत्री अनिल राजभर ने इस मसले को लेकर एक विवादित बयान दे दिया। उन्होंने कहा कि गेरुए रंग से किसी को कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए, सभी धार्मिक स्थलों को गेरुए रंग से रंग देना चाहिए।
भगवा एक ऐसा रंग है जो भारत और भगवान दोनों का दर्शन कराने वाला रंग है। इसमें ऐतराज किस बात का है? हमारा बस चले तो पूरे देश को भगवा से रंग दें। मस्जिद मस्जिद में क्या फर्क है भाई? भगवान के घर है और भगवान का घर तो भगवा में होना ही चाहिए। संकीर्ण मानसिकता के लोग विरोध कर रहे हैं, वो करें, सरकार इसका परवाह नहीं करती, न हम लोग परवाह करते।
रंगों को लेकर समय समय पर राजनीति होती आई है, लेकिन ये राजनीति तब और तीखी हो जाती है जब बात गेरुआ रंग की हो। धर्मनगरी काशी में मस्जिद पर जब गेरुआ रंग चढ़ा तो सियासी पारा भी यहाँ का अचानक चढ़ गया। मुस्लिम धर्मगुरुओं के विरोध के बाद हालांकि जिला प्रशासन तो बैकफुट पर आ गया, लेकिन जो राजनेता हैं वो इस गेरुआ रंग को और गाढ़ा करने पर आमादा हैं। कम से कम कैबिनेट मंत्री अनिल राजभर के बयान से तो यही जाहिर होता है।